त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है और त्योहारों की खुशियों में चार चांद लगाने के लिए SuperCoaching इस 6, 7 और 8 नवंबर को लेकर आया है ऑफर्स का महोत्सव सेल, जहां आपको मिलेंगे exclusive discount and offers on all SuperCoaching। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इन शानदार ऑफर्स और डिस्काउंट का लाभ उठाइए।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook SuperCoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं daily current affairs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे न्यूज़ को कवर जो कि आपके दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। फिर चाहे एसएससी एग्जाम की बात करें, डिफेंस एग्जाम की बात करें, रेलवे, टीचिंग या फिर किसी भी स्टेट एग्जाम की बात करें। यहाँ पर हम लोग दोस्तों नेशनल इंटरनेशनल जो है दोस्तों सारे न्यूज़ को कवर करेंगे। लेकिन शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ ये सेशन को शेयर कर देंगे सो that कि वो भी यहाँ पे जुड़ सके और हम इस सेशन को स्टार्ट कर सकें। तो चलिए इसकी शुरुआत करेंगे। यस, शुरुआत करेंगे मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट दोस्तों, you didn't come this far to only come this far. दोस्तों आप यहां तक सिर्फ इसलिए नहीं आए थे कि सिर्फ आपको यहां तक आना था, क्योंकि आपको अपनी पूरी मंजिल तय करनी है, इसलिए आप अभी यहां तक पहुंचे हो। और डेफिनेटली आप आगे तक जाओगे, बस उसके लिए क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, और जिसके लिए हम लोग ऑलरेडी तत्पर हैं। इसलिए हम लोग डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? सोमवार से शुक्रवार, रोज सुबह छह बजे से सात बजे, जहां पर हम लोग करते हैं डीसीए। डीसीए क्या है? Daily current affair. और फिर हम लोग सैटरडे को जुड़ते हैं सुबह छह बजे with the special GK class. तो आप मेरे साथ सैटरडे को भी स्पेशल जीके क्लास में जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। और आज है 8 ऑफ नवंबर, और 8 ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे। क्या सेलिब्रेट किया जाता है यहाँ पे? वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है, विश्व रेडियोग्राफी दिवस, ठीक है, 8 ऑफ नवंबर को। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। लास्ट क्लास में मैंने आपको एक होमवर्क दिया था। होमवर्क ये था कि which country has won the ICC cricket world cup 3 consecutive time. कह रहे किस देश ने लगातार 3 बार आईसीसी क्रिकेट विश्व कप जीता है। तो ये दोस्तों कौन सा क्रिकेट टीम है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है दोस्तों लगातार, कितने लगातार जो है 3 बार जो है इसने क्या जीता है, विश्व कप जीता हुआ है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करें तो कल आप लोगों ने तो मैच देखा ही होगा, जहां पर मैक्सवेल दोस्तों अब तक के क्रिकेट इतिहास में जो है मैक्सवेल ने अपना सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है 201 नॉट आउट के साथ, ठीक है। मतलब घायल खिलाड़ी भी इतना खतरनाक हो सकता है। तो कहते हैं ना दोस्तों, जो, जो शेर जो है, शेर वो तो दोस्तों खतरनाक होता है, लेकिन घायल शेर और खतरनाक हो जाता है, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ।
अगले इस पे बढ़ेंगे और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, ये डेली क्लास होती है सुबह छह से सात बजे मंडे टू फ्राइडे। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं CGL, CHSL, MTS, GD, steno, IMD, Delhi police, तो जुड़ सकते हैं सुपर पैक पे, क्योंकि testbook लेकर आया है ऑफर का महोत्सव सेल, जो कि 6 तारीख से 8 तारीख तक का है और आज है 8 तारीख, आज है लास्ट डे। अगर अब तक आपने इसका फायदा नहीं उठाया तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं, जहां पर आपको 7,999 का कोर्स आपको मिल जाएगा 835 में, साथ में फ्री पास प्रो जिसमें आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और लाइव मॉक टेस्ट भी लगा सकते हैं। डिस्काउंट के लिए आप Coupon Code यूज कर सकते हैं। Maximum Discount के लिए Gaurav M G A U R A V M, जैसे ही आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको Maximum Discount मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और फटाफट से यस टाइप कर दीजिए, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चंस के रिवीजन के लिए, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी याद होते रहें। तो यस यस यस, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। पहला क्वेश्चन है, which state has launched doctor Puneeth Rajkumar Hridaya Jyoti Yojana? किस राज्य ने जो है डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना शुरू किया है? क्या वो केरला, कर्नाटका, तेलंगाना और तमिल? कौन है? यहाँ पे बी ऑप्शन कह रहे हैं कर्नाटका, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्चुअली देखिए डॉक्टर पुनीत राजकुमार जो है ये दोस्तों साउथ इंडियन एक्टर हैं, है ना। तो उनके जो है दोस्तों दो साल इनको निधन के हो गए हैं, ठीक है। और इनका निधन कैसे हुआ था? तो कैंसर की वजह से हुआ था, जिसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर एक योजना की शुरुआत की है कर्नाटक सरकार ने, जिसका नाम है डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Project Kusha, Project Kusha is being developed by DRDO. Which kind of weapon is being developed under it? ठीक है, प्रोजेक्ट कुशा जो है डीआरडीओ द्वारा विकसित किया जा रहा है, इसके जो है अंतर्गत किस प्रकार के हथियार का विकास किया जा रहा है? क्या वो surface to surface missile, air to air missile, surface to air missile और एंटी सबमरीन मिसाइल? क्या होगा यहाँ पे? सरफेस टू एयर मिसाइल, जो लोग कह रहे हैं सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल डेवलप की जाएगी इसके तहत, ठीक है। क्या नाम है? प्रोजेक्ट कुशा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। Name the first foreign bank to give electronic bank guarantee platform in India. Bharat में इलेक्ट्रॉनिक गारंटी प्लेटफॉर्म देने वाले पहले विदेशी बैंक का नाम बताइए। HSBC bank, Standard Chartered, DBS bank और सिटी बैंक। क्या होगा करेक्ट आंसर? एचएसबीसी, एचएसबीसी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब एचएसबीसी बैंक का मतलब क्या, फुल फॉर्म क्या है? तो याद रखिएगा हांगकांग संग, Hong Kong and Shanghai banking corporation, क्या है? बैंकिंग कॉर्पोरेशन, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला question, which country will host 24th Asian archery championship in 2025? 2025 में 24वीं एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? चाइना, इंडिया, बांग्लादेश और श्रीलंका। कौन करेगा?
बांग्लादेश, बांग्लादेश जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश की अगर हम बात करें राष्ट्रपति कौन है, प्रेसिडेंट, तो प्रेसिडेंट आपको ध्यान रखना है मोहम्मद शहाबुद्दीन। कौन है? मोहम्मद शहाबुद्दीन है, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Sunil Jolia Jina Bhai of dash sets new record in 3000 metre steeplechase at 37th national game in Goa. कह रहे हैं डैश के सुनील जोलिया जीना भाई ने गोवा में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में 3000 स्टीपलेचेस में नया रिकॉर्ड बनाया है। वो किस राज्य से बिलोंग करते हैं? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। जल्दी से बताइए। गुजरात, गुजरात कह रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने जो दोस्तों स्टीपलेचेस का रिकॉर्ड जो बनाया है वो आठ मिनट सैंतीस दशमलव एक पांच सेकेंड में दोस्तों ये रिकॉर्ड बनाया है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए, in which of the following IIT first Australia India education and skill council meeting held. कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस आईआईटी में जो है प्रथम ऑस्ट्रेलिया भारत शिक्षा और कौशल परिषद की जो है बैठक आयोजित की गई है? क्या वो आईआईटी मद्रास है, आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी गांधी नगर और IIT Kanpur? IIT Gandhinagar, IIT Gandhinagar बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आईआईटी गांधीनगर जो है आपको कहां पर देखने को मिलेगा? गुजरात में देखने को मिलेगा, ठीक है। कहां पे? गुजरात में, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, which of the following women becomes first to win the Grand Swiss in November 2023? निम्नलिखित में से कौन सी महिला नवंबर 2023 में ग्रैंड स्विस जीतने वाली पहली महिला बनी है? कोनेरू हम्पी, आर वैशाली, तानिया सचदेव और दिव्या देशमुख। यहाँ पे R Vaishali option number B जो लोग कह रहे हैं आर वैशाली, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैशाली और विदत जी ने जीता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, India defeated which nation to win the women's Asian Champions Trophy hockey title 2023? Bharat ने किस देश को हराकर महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी जो है खिताब 2023 जीता है? जापान, जर्मनी, पाकिस्तान और श्रीलंका। जापान, जापान तो बिल्कुल भारत ने जो है जापान को हराया है, 4-0 से हराया था। कितने? 4-0 से हराकर जो है Asian Champions Trophy hockey title जीत लिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, the guided missile destroyer INS Surat has recently been on the news, under which project it was manufactured. कह रहे हैं कि गाइडेड मिसाइल विध्वंसक आईएनएस सूरत जो है हाल ही में खबरों में रहा है, इस, ये इसका निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? Project 17B, project 15A, project 75, project 15B। जल्दी से बताइए। प्रोजेक्ट 15B जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आईएनएस सूरत है वो प्रोजेक्ट 15B के तहत जो है दोस्तों ये बनाया गया है और ये जो आईएनएस सूरत है ये 2024 में कमीशन किया जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, In which city seventh edition of Ganga Utsav has been conducted? कह रहे हैं गंगा उत्सव सातवां संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया है? न्यू दिल्ली, लखनऊ, हरिद्वार और पटना। कहां पे किया गया है? न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली। तो जो लोग न्यू दिल्ली कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा। और न्यू दिल्ली के उपराज्यपाल कौन? उपराज्यपाल मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर अगर आपसे पूछ लिया जाएगा तो वो कौन है? तो विनय कुमार सक्सेना। कौन है? विनय कुमार सक्सेना है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who has become first batter to be timed out in international cricket? अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में जो है टाइम आउट होने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? Virat Kohli, Angelo Mathews, Heinrich Klaasen और बाबर आजम। जल्दी से बताइए। बिल्कुल यहाँ पे जो लोग करें ऑप्शन नंबर टू होना चाहिए, एंजेलो मैथ्यू, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंजेलो मैथ्यू जो है ये श्रीलंकाई टीम से खेलते हैं। कौन सी टीम से? श्रीलंका की टीम से खेलते हैं। और ये दोस्तों कब हुआ था? जब श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच में ये मैच हो रहा था। अच्छा, टाइम आउट दोस्तों, टाइम आउट कहा जाएगा मतलब एक सीमित समय के बाद जब कोई व्यक्ति आता है तो आखिर कितनी दोस्तों वो सीमा है मतलब समय की जो आपको कहती है कि आपको ग्राउंड पे आ जाना है। बताइए कितना टाइम मिलता है एक प्लेयर को कि उसको जो है अपनी क्रीज पर आ जाना होता है? क्या वो एक मिनट होता है, दो मिनट होता है, तीन मिनट होता है या फिर चार मिनट होता है? कितना मिनट होता है भाई? तो यहाँ पे बिल्कुल दो मिनट, दो मिनट, ठीक है। पहले दोस्तों तीन मिनट हुआ करता था, अब दो मिनट है, ये ध्यान रखिएगा। कितना है? दो मिनट है, ये याद रखेंगे। दो मिनट के भीतर आना होता है और ये दो मिनट के भीतर आए थे, पांच सेकंड बचा हुआ था ऐसा बताया गया है। और यहाँ पर कुछ जो है इक्विपमेंट माल फंक्शनिंग की वजह से जो है इन्होंने अपना हेलमेट दोबारा मंगाया, तब तक साकिब ने क्या किया था, यहाँ पर जो है अपील कर दी थी, राइट। चलिए, वैसे स्पोर्टमैनशिप में देखा जाए तो ऐसी अपील तो नहीं करना चाहिए क्योंकि ये तो दोस्तों इक्विपमेंट की माल फंक्शनिंग है, ठीक है, प्लेयर की गलती इसमें नहीं होती, बट ठीक है, अब जो हुआ है तो गलती तो है और ये गलती को देख रही है दोबारा सुधारना तो हो नहीं सकता पॉसिबल, राइट, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए स्पोर्टमैनशिप में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, which of the following PSU expand its mineral portfolio with inauguration of Mount Celia gold operation? कह रहे निम्नलिखित में से कौन सा जो है PSU Mount Celia gold operation के उद्घाटन के साथ अपने खनिज पोर्टफोलियो का विस्तार करता है? क्या वो वेदांता है, एनएमडीसी है, जीएमडीसी है और कोल इंडिया है? यहाँ पे कह रहे सर एनएमडीसी होना चाहिए, तो जो लोग एनएमडीसी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, क्या है? नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, ये इसका फुल फॉर्म है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Which of the following person claims record 17th win the season in Sao Paulo Grand Prix? कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने जो है Sao Paulo Grand Prix season की जो है रिकॉर्ड सात सत्रहवीं बार जीत का दावा किया है? Nico Hulkenberg, Kevin Magnussen, Alex Albon और Max Verstappen. Max Verstappen, Max Verstappen कह रहे हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्स वेस्टपेन, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? Max Verstappen. आगे बात करते हैं अगला जो है question, in which country international mining and resource conference 2023 held? अंतरराष्ट्रीय खनन और संसाधन सम्मेलन 2023 किस देश में आयोजित हुआ? ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया में, चाइना में या फिर यूएसए में? कहां पर हुआ? कह रहे सर ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, तो जो लोग कह रहे हैं ऑस्ट्रेलिया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए ऑस्ट्रेलिया से ये याद आया कि दोस्तों कल ऑस्ट्रेलिया का मैच हुआ है और ऑस्ट्रेलिया को टारगेट मिला था कितना? ऑस्ट्रेलिया को टारगेट दिया गया था 291 का टारगेट दिया गया था, राइट। और ऑस्ट्रेलिया कितने रन पे 7 विकेट हो चुके थे? तो दोस्तों लेस देन 100 जब रन थे तब 7 विकेट हो चुके थे, लेकिन 201 की पारी खेल कर जो है यहाँ पर मैक्सवेल ने इस खेल को जिता दिया है और क्वालिफाई करा दिया है, ठीक है। आपने एक चीज नोटिस की होगी, अब ये डिस्कस करने का मेरा मकसद ये है कि आप लोगों ने नोटिस किया होगा ये इंजर्ड हो गए, मतलब इंजर्ड मतलब बहुत ज्यादा थक गए थे, ठीक है, टायर्ड हो गए थे, थोड़ा इंजर्ड हो गए थे, लेकिन फिर भी रनर, पहले क्या होता था, रनर जो है हम लोग एक जो है रनर ले सकते थे, ठीक है, जो हमारी तरफ से दौड़ेगा, हम सिर्फ मारेंगे और वो जो है रन करेगा, ठीक है। लेकिन अब रनर वाला रूल जो है नहीं है। आखिर ये रनर वाला रूल जो है ये कब हटा? 2012, 2013, 2015 और 2017। ये भी क्वेश्चन एक अच्छा सा बनता है, निकल कर आता है, ठीक है। बताइए दोस्तों, अब नहीं ले सकते तो आखिर ये रूल कब से बंद हुआ है? ये आपके लिए होमवर्क, होमवर्क लिख लेते हैं ना, होमवर्क नंबर 1, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनता है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा आफ्टर द क्लास। यस, देखिए अंकुर जी सही जा रहे हैं, लेकिन अंकुर जी होमवर्क में लिखते हो उस आंसर को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ अगला क्वेश्चन आपके लिए। The dash of annual IMBL meeting between the representatives of navies and Coast Guard of India and Sri Lanka was held on board INS Sumitra on Friday at the Indo-Sri Lanka maritime boundary line of Point Calimere at the Palk Bay. Bharat और श्रीलंका की जो है नौसेनाओं और तटरक्षकों के प्रतिनिधियों के बीच जो है वार्षिक आईएमबीएल बैठक की डैश शुक्रवार आईएनएस सुमित्रा पर पाक खाड़ी में पॉइंट कैलमेरे पे दूर भारत श्रीलंका जो है समुद्री सीमा रेखा पर आयोजित की गई थी। Thirtieth edition, thirty first edition, thirty second और थर्टी थर्ड, कौन सा एडिशन था ये? तैंतीसवां संस्करण था। जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर 4, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, थर्टी थर्ड एडिशन था, ठीक है।
तो दोस्तों ये थे हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन जिसका अभी हम लोगों ने किया है रिवीजन, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चन भी याद होते रहें। लेकिन अब हम यहाँ पे देखेंगे top 5 news of the day, मतलब दिन के वो 5 मुख्य समाचार जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही और आपको पता होना चाहिए कि हाँ, आपके आसपास क्या चल रहा है, राइट। चलिए एक एक पॉइंट पर बढ़ते हैं और पहला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर यह रहा। पहला पॉइंट क्या कह रहा है, इंडिया जो है दोस्तों वो नवंबर 7 2023 को उन्होंने सेलिब्रेट किया है 135वां जन्मदिवस सीवी रमन जी का, जो कि दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया फिजिसिस्ट है और इनको नोबेल प्राइज भी फिजिक्स में मिला है, ठीक है। तो इनका जन्म जो है 7 नवंबर को हुआ था 1888 में, इसलिए दोस्तों इसको यहाँ पे जन्मदिवस इनका जो है मनाया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं ये 135वां इनका बर्थडे था, ठीक है, किसका, सीवी रमन जी का, किसका, सीवी रमन जी का। और इनको नोबेल प्राइज भी मिला है फिजिक्स में, और वो कब मिला था, ये 1930 में मिला था फिजिक्स में। क्यों मिला था सी दोस्तों, रमन इफेक्ट खोजने के लिए। रमन इफेक्ट इन्होंने दिया था, क्या दिया था, रमन इफेक्ट। और रमन इफेक्ट इन्होंने जो है दोस्तों 28 फेब को दिया था, इसलिए हर साल 28 फेब को साइंस डे मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है, साइंस डे मनाया जाता है। और सीवी रमन जी को भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। किससे, भारत रत्न से भी सम्मानित किए गए थे। और ये भारत रत्न जो है इनको दिया गया था 1954 में, और भारत रत्न की शुरुआत 1954 से ही की गई थी, राइट। यह हमारे भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है Bharat Ratna, highest civilian honour, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, 7 years after it was first announce India to open a new consulate in Seattle, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे भारत जो है 7 साल के बाद अनाउंसमेंट के एक और दूतावास खोलने जा रहा है। कहां पर, सीटल में। कहां पे खोलने वाला है दूतावास, सीटल में, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दूतावास खोल कहां पे ओपन होगा, सीटल में, ये ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपके स्क्रीन पर, Paris master, Paris master Novak जोकोविक बीट्स ग्रीगर दिमित्रोव, ठीक है। तो जो नोवाक जोकोविक है उन्होंने ग्रीगर दिमित्रोव को हराकर जो है 7वां खिताब जीत लिया है पेरिस मास्टर का। किसने, नोवाक जोकोविक, एक बहुत ही उम्दा खिलाड़ी हैं, ठीक है, लॉन टेनिस परफॉर्म करते खेलते, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Chile becomes 95th member of ISA. ISA क्या है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन के जो है पंचानवा सदस्य जो बन गया है वो कौन बन गया है, तो चिले बन गया है, ये ध्यान रखेगा। चिले जो है दोस्तों ये साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में आता है। किस कॉन्टिनेंट में आता है ये, तो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में आता है चिले, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये पंचानवा मेंबर है किसका, इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है पॉइंट आपके स्क्रीन पर ये रहा, Krishi 24/7 the first ever AI powered solution, ठीक है, AI powered solution for auto और automated agriculture news monitoring and analysis. दोस्तों ये ऑटोमेटिक क्या करेगा जो है दोस्तों, यहाँ पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी न्यूज होगी उसको मॉनिटर करेगा, उसको एनालाइज करेगा, ठीक है। और ये दोस्तों एआई पावर सॉल्यूशन है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर सॉल्यूशन है, ये याद रखिएगा। और ये ट्वेंटी फोर इंटू सेवन रहेगा, इसलिए कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कहा गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये थे हमारे top five news of the day. अब हम लोग यहाँ पे फोकस करेंगे हेडलाइंस पर। आप लोगों ने हेडलाइन देखा होगा अखबारों में बोल्ड में मेंशन होते हैं टॉप पर, और उनसे सवाल पूछे जाते हैं खासकर एसएससी, रेलवे और डिफेंस जैसे एग्जाम में। तो बारीकी से देखिएगा क्योंकि इन्हीं हेडलाइन पर हम लोग लास्ट में करेंगे क्विज और देखेंगे कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो पहली हेडलाइन आपके सामने ये रही। यहाँ पे कहा गया भारत ने जो है अभी 7 नवंबर 2023 को, कब? 7 नवंबर 2023 को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले शानदार भारतीय भौतिकीविदों को में से एक सीवी रमन का जो है 135वां जन्मदिन मनाया गया है। तो इस हेडलाइन से देखिए क्या-क्या सवाल बन सकता है। सबसे पहले पूछा जाएगा कि सीवी रमन जी का बर्थ डेट कब आता है, तो आप कहोगे 7 नवंबर को आता है, है ना। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि बताइए इनको जो है नोबेल प्राइज किस फील्ड में दिया गया था, तो आप कहोगे भौतिकी, मतलब फिजिक्स के फील्ड में दिया गया है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा अभी जो इस साल इनका जन्म दिवस मनाया गया है या जन्मदिन मनाया गया है वो कौन से नंबर का था, तो 135वां था। कौन सा था? 135वां था। तो चार क्वेश्चन आपके बन सकते हैं, right. India on the November 7, 2023 celebrated the 135th birthday of C.V. Raman, one of the brilliant Indian physicists who won a Nobel Prize in physics. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला हेडलाइन आपकी स्क्रीन पर देखिए, ओडिशा, देखिए ओडिशा विधानसभा, कहाँ के? ओडिशा विधानसभा, विधानसभा मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली के पूर्व अध्यक्ष, ठीक है, फॉर्मर जो है दोस्तों चेयरमैन महेश्वर मोहंती का 67 ईयर में जो है निधन हो गया है। 67 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। तो क्या नाम है इनका? महेश्वर मोहंती। किसके पूर्व अध्यक्ष थे? तो ये दोस्तों उड़ीसा विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष थे, ठीक है। तो former Odisha assembly speaker Maheshwar Mohanty dies at the age of 67, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हेडलाइन, पहली बार घोषणा के सात साल बाद, कितने साल बाद? सात साल बाद भारत जो है सीटल में एक नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा, ठीक है। तो दोस्तों सात साल पहले अनाउंसमेंट किया गया था, ठीक है। तो उसके बाद से अब जो है दोस्तों भारत सीटल में एक नया वाणिज्य दूतावास खोलने की बात कर रहा है, ठीक है। तो seven years after it was first announce India to open a new consulate in the Seattle, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है headline, Paris master, Paris master Novak जोकोविच ने जो है ग्रीगर दिमित्रोव को हराकर जो है सातवां खिताब जीता है। किसने जीता है ये? नोवाक जोकोविच ने जीता है। किसको हराया है? तो ग्रीगर दिमित्रोव को हराया है। कौन सा खिताब जीता है नोवाक जोकोविच ने? तो ये सातवां खिताब है। तो यहां से आपके चार क्वेश्चन बनते हैं इस हेडलाइन से सिर्फ, ठीक है। तो Paris master Novak जोकोविच beats Grigor Dimitrov to clinch the seventh title, ठीक है। चलिए अगला हेडलाइन आपके लिए, चिली, चिली अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन जिसको हम लोग कहते हैं इंटरनेशनल सोलर अलियंस, उसका पंचानवा सदस्य बन गया है, नाइन्टी फिफ्थ जो है दोस्तों मेंबर बन गया है, ये लेटेस्ट मेंबर है। तो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि बताइए आईएसए का जो है न्यूएस्ट मेंबर या फिर कहा जाएगा लेटेस्ट मेंबर कौन बना है, तो आपको ध्यान रखना है चिले बना है, ठीक है। कौन से नंबर का ये मेंबर है, तो नाइन्टी फिफ्थ नंबर का है, ठीक है। तो Chile becomes ninety fifth member of International Solar Alliance, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला हेडलाइन इफी। इफी क्या है? इफी मतलब इंटरनेशनल, क्या है? International film festival of India. क्या है? Film festival of India, international film festival of India 2023 की शुरुआत जो है ब्रिटिश फिल्म कैचिंग डस्ट से हुई है। किससे? कैचिंग डस्ट से होगी। और समापन समारोह मतलब जो क्लोजिंग सेरेमनी होगी वो अमेरिका शीर्षक द फेदर वेट से होगा। किससे? फेदर वेट से। तो आपसे पूछा जाएगा कि बताइए जो ब्रिटिश यहाँ पे अभी आईएफएफआई जो किसको हम लोग कहते हैं international film festival of India, उसकी जो ओपनिंग होगी वो किसके थ्रू होगी, तो ब्रिटिश फिल्म कैचिंग डस्ट के साथ होगी। और जो है क्लोजिंग किसके थ्रू होगी, तो अमेरिकन द फेदर वेट, किसके थ्रू होगी? द अमेरिकन फेदर वेट के साथ ये जो है क्लोज होगा, ठीक है। तो ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन स्वचालित कृषि समाचार, ठीक है, स्वचालित कृषि समाचार जिसको हम लोग कहते हैं एआई पावर्ड जो है सॉल्यूशन, निगरानी वाले विश्लेषण के लिए पहला एआई संचालित समाधान जो है शुरू किया गया है। तो कृषि twenty four into seven the first ever AI powered solution for automated agriculture news monitoring and analysis, ठीक है। क्या है? कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑस्ट्रेलिया की डिकिन, किसने? डिकिन यूनिवर्सिटी और एनएसडीसी इंटरनेशनल ने युवा भारत को जो है कौशल प्रदान करने के लिए ग्लोबल जॉब रेडीनेस प्रोग्राम शुरू किया है। क्या शुरू किया है? ग्लोबल जॉब रेडीनेस प्रोग्राम शुरू करने के लिए जो है साझेदारी की है, एक एग्रीमेंट किया है, ठीक है। तो किसने के किसके बीच में ये हुआ है? तो ऑस्ट्रेलिया की डिकिन यूनिवर्सिटी और एनएसडीसी के बीच में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछा जाएगा कि बताइए ग्लोबल जॉब रेडीनेस के लिए दोस्तों किन दो आ, उसके बीच में आ, जो है यहाँ पे एग्रीमेंट हुआ है, तो आप कहोगे डिकिन यूनिवर्सिटी और एनएसडीसी के बीच में ये हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, बढ़ते हैं अगले सवाल पे, सॉरी अगले हेडलाइन पर। अगला हेडलाइन आपके लिए, एसटीपीआई ने जो है स्टार्टअप के लिए निवेश मार्गदर्शन और जो है विश्व संपर्क और तक जो है पहुंच प्राप्त करने के लिए लीप अहेड पहल शुरू की है। क्या पहल शुरू की है? लीप अहेड, ठीक है। तो आपसे पूछा जाएगा लीप अहेड जो है दोस्तों किसके द्वारा शुरू किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है ये किया गया है एसटीपीआई के थ्रू। किसके थ्रू? एसटीपीआई के थ्रू किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, बहुत बढ़िया। एसटीपीआई क्या है? Software technology park of India. क्या है? Software technology park of India. इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, software technology park of India, ठीक है। सॉफ्ट फिर से सुन लीजिए, software technology park of India इसका फुल फॉर्म है। आगे बढ़े, अगला जो है दोस्तों, तो दोस्तों ये थे हमारे इंपॉर्टेंट हेडलाइन, लेकिन अब इन हेडलाइन पर किस प्रकार से पूछा जाएगा सवाल उसको करेंगे हम लोग क्विज के फॉर्म में। उससे पहले सभी लोग बताएंगे हाउ इज द जोश। अगर हाई है तो फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि आप लोगों ने बारीकी से हेडलाइन देखा है और अब आप लोग तैयार हैं क्विज के लिए। जल्दी जल्दी से यहां पे कह रहे सर होना चाहिए यस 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 यस, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, On which date India celebrated the 135th birth anniversary of CV Raman? Bharat ने किस तारीख को सीवी रमन की जो है 135वीं जयंती मनाई है? क्या वो सितंबर 7 2023, अक्टूबर 7 2023, नवंबर 7 2023 और दिसंबर 7 2023? क्या होगा करेक्ट आंसर? 7 नवंबर, 7 नवंबर। तो जो लोग 7 नवंबर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा 7 नवंबर 2023 जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनकी 135वीं जन्मदिन मनाई गई है, ठीक है। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो आप देख सकते हो रमन जो है, सीवी रमन जी ने, इन्होंने रमन इफेक्ट दिया था। इनका जन्म जो है 7 नवंबर 1888 में हुआ था, जिसकी वजह से हर साल 7 नवंबर को जो है, जो है इनका जन्मदिन मनाया जाता है। और इनका निधन जो हुआ था वो 21 नवंबर दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तर को हुआ था। कब हुआ था? 21 नवंबर 1970 को हुआ था। और इन्होंने जो है डिस्कवरी किसकी की थी? रमन इफेक्ट की, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Discovered the phenomenon called Raman scattering, इन्होंने रमन स्कैटरिंग दिया था, ठीक है। किस वर्ष में दिया था? 1928 में दिया था। और इसी के लिए इनको जो है 1930 में, इसी के लिए जो है इनको 1930 में जो है 1930 में नोबेल प्राइज फॉर फिजिक्स दिया गया था, ये ध्यान रखिएगा। 1928 में इन्होंने रमन स्कैटरिंग दी और उसी जो स्कैटरिंग डिस्कवरी के लिए, खोज के लिए जो है इनको 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। इनको जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनको भारत रत्न भी मिला है, जो कि हमारे भारत का उच्च नागरिक पुरस्कार है, जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। और ये भारत रत्न इनको किस वर्ष दिया गया था? 1954 में, 1954 में भारत रत्न की शुरुआत हुई थी और तीन व्यक्तियों को सबसे पहले दिया गया था, सी राजा गोपालचारी, सी वी रमन और सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो उन तीनों व्यक्ति में एक व्यक्ति यही है, तो सी वी रमन जी, ये आपको ध्यान रखना है। India celebrates national science day, देखिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। Of every year to commemorate the discovery of Raman effect in 1928। देखिए अब कई बार ये सोचते थे, कई लोग सोचते हैं कि भाई अट्ठा जो है अट्ठाईस फरवरी को विज्ञान दिवस जो मनाया जाता है वो दोस्तों सीवी रमन जी के बर्थ उस पे मनाया जाता है, लेकिन नहीं, उन्होंने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट दिया था। दैट्स वाई इसको, इस दिन को जो है as a national science day मनाया जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे हम लोगों ने दो पुरस्कार की बात की है, नोबेल पुरस्कार की भी बात की है और भारत रत्न की भी बात की है। तो नोबेल पुरस्कार की अगर मैं बात करता हूं तो आपको ध्यान रखना है, नोबेल प्राइज हमारे भारत में जो है सबसे पहले किसको दिया गया, ठीक है। तो हमारे भारत में सबसे पहले दिया गया रविंद्रनाथ टैगोर जी को। कब दिया गया था? 1913 में, ठीक है। और ये किस फील्ड में दिया गया? तो इनको लिटरेचर के फील्ड में दिया गया। किस में दिया गया? लिटरेचर के फील्ड में दिया गया। देखिए नोबेल प्राइज जो है ये छह फील्ड में दिया जाता है। जब इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, तो इसकी शुरुआत हुई थी, वैसे तो दोस्तों 1896 में जो है नोबेल पुरस्कार का गठन हो गया था, लेकिन पहली बार जो ये दिया गया था ये 1901 में दिया गया था। तब उस समय सिर्फ पांच फील्ड थे, ठीक है, कितने थे? पांच फील्ड में दिया जाता था, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर, ऐसे करके दिया, दिया जाता था। लेकिन जो है 1968 में जो है एक और जोड़ दिया गया, तब ये छह फील्ड हो गए। और वो फील्ड कौन सा था? वो था इकोनॉमी, ठीक है, इकोनॉमी में दिया जाने लगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और हमारे यहाँ से दोस्तों जिनको इकोनॉमी में सबसे पहले मिला था वो कौन थे? फटाफट से सभी लोग मुझे बताएंगे जिनको इकोनॉमी में सबसे पहले दिया गया था हमारे भारत में नोबेल पुरस्कार, कौन थे वो? जल्दी से बताइए। अमर्त्य सेन थे, अमर्त्य सेन, तो अमर्त्य सेन थे, तो जो लोग अमर्त्य सेन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अब किस वर्ष में दिया गया था? तो अमर्त्य सेन जी को जो है 1998 में जो है नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। किस फील्ड में? इकोनॉमी के फील्ड में। ये भी आपको ध्यान रखना है, किस फील्ड में? इकोनॉमी के फील्ड में दिया गया था। देखिए हमारे भारत में जो है यहाँ पे कैलाश सत्यार्थी जी को भी नोबेल पुरस्कार मिला है, कैलाश सत्यार्थी, ठीक है। और कैलाश सत्यार्थी जी को किस फील्ड में दिया गया है? तो इनको 2014 में जो है पीस प्राइज के लिए दिया गया था। किसके लिए? शांति के लिए दिया गया था। ये शांति जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया इनको, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए भारत रत्न की हम लोग बात करते हैं, भारत रत्न की शुरुआत जो है उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, Maheshwar Mohanty died at the age of 67, he was former speaker of which state? कह रहे हैं महेश्वर मोहंती का जो है सड़सठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वह किस राज्य के पूर्व स्पीकर थे या पूर्व अध्यक्ष थे? ठीक है, वेस्ट बंगाल, असम, उड़ीसा और बिहार। क्या होगा correct answer? Orissa, Orissa correct answer हो जाएगा। जो लोग उड़ीसा कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों 203 लोग लाइव हैं, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए 250 की तरफ लेके चलते हैं। थोड़ा डिटेल में हम लोग बात करेंगे तो देखिए जो अगर हम बात करते हैं वरिष्ठ बीजद नेता थे उड़ीसा की विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष महेश्वर मोहंती जी का जो है दोस्तों हाल ही में निधन हो गया है और ये दोस्तों एक निजी अस्पताल में इनका निधन हुआ है। और मोहंती पांच बार, देखिए पांच बार, कितनी बार, पांच बार पूरी निर्वाचन क्षेत्र के उड़ीसा विधानसभा के लिए चुने गए हैं। उन्होंने उन्नीस सौ पंचानवे में जनता दल के उम्मीदवार के रूप में 2000, 2004, 2009 और 2014 में बीजद के जो है उम्मीदवार के रूप में सफलतापूर्वक विधानसभा चुनाव लड़ा था। 26 फरवरी 1956 को जन्मे मोहंती ने जो है नवीन पटनायक सरकार में कैबिनेट मंत्री के रूप में भी काम किया था। 2011 से 2019 के बीच जो है उन्होंने पंचायती राज, राजस्व कानून और पर्यटन विभाग जैसे विभागों को कार्यभार भी संभाला था, ठीक है। तो ये किसके मेंबर थे? तो ये दोस्तों लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर थे, ठीक है, मतलब स्पीकर थे, ये याद रखिएगा। अब देखिए अगर आप देखेंगे जिस तरीके से सेंटर में, ठीक है, या फिर आप कहिए यूनियन केंद्र में हम बात करें तो हमारी जो दोस्तों सभा है वो दो भाग में बटी हुई है। एक है लोकसभा, क्या है? लोकसभा है, दूसरी क्या है? राज्यसभा है। क्या है? लोकसभा है, ठीक है, और दूसरी कौन सी है? वो है राज्यसभा, ठीक है। उसी तरीके से जो राज्य होता है, स्टेट होता है, ये इसके भी दोस्तों जो विधानमंडल है वो दो पार्ट में बटी हुई है, ठीक है। एक तो है लेजिस्लेटिव असेंबली, एक है लेजिस्लेटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव असेंबली होती है विधानसभा, क्या होती है? विधानसभा, ठीक है, और ये होती है विधान परिषद, ठीक है। अब देखिए हर राज्य में आपको ये दोनों नहीं देखने को मिलेंगे, ये कुछ ही राज्य में है, और जिस राज्य में दोनों होते हैं उसको हम लोग कहते हैं बाइकैमरलिज्म। क्या कहते हैं? बाइकैमरलिज्म, मतलब द्विसदनी। क्या कहते हैं? द्विसदनी कहते हैं। अब दो सदन ये दोस्तों कहां पर मिलेगा, कितने राज्यों में ये दो सदन है? तो छह राज्यों में। कितने राज्यों में है बाइकैमरलिज्म? तो ये छह राज्यों में है, ठीक है। कितने? सिक्स स्टेट में है। और वो छह राज्य कौन कौन से हैं? तो उसके लिए हम लोगों ने ट्रिक पढ़ी थी, कटा बम। क्या होगा? कटा बम हो जाएगा। के से क्या हो जाएगा? कर्नाटका हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? कर्नाटका हो जाएगा। टी से क्या हो जाएगा? तेलंगाना। क्या हो जाएगा? तेलंगाना, ठीक है। ए से आंध्र प्रदेश, बी से क्या होगा ये आप बताएंगे, यू से उत्तर प्रदेश और एम से महाराष्ट्र। तो ये छह राज्य आपको मिलेंगे जहां पर आपको विधानसभा और विधान जो है परिषद दोनों देखने को मिलता है, ठीक है। यस, बी से बिहार, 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 बहुत बढ़िया। बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए seven year after it was first announced India to open new consulate in dash. पहली बार घोषणा के सात साल बाद भारत डैश में नया वाणिज्य दूतावास खोलेगा। सीटल में, ओहियो में, अलास्का में या फिर अलाबामा में, कहां पे खोलेगा?
तो सीटल सीटल कह रहे हैं, तो जो लोग सीटल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? सीटल करेक्ट आंसर होगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। कहाँ पे? सीटल। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डीप में बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कई कई दोस्तों बड़ी प्रौद्योगिकी कंपनियों के गढ़ अमेरिकी शहर जो है सीटल, तो सीटल कहाँ पर है? अमेरिका में है, ये याद रखिएगा। वहां के सरकार द्वारा जो है अपना छठा वाणिज्य दूतावास खोलने की योजना की पहली घोषणा के सात साल बाद विदेश मंत्री ने सीटल में अपना पहला महावाणिज्य दूतावास नियुक्त किया है। दूत संयुक्त राज्य जो है सचिव प्रकाश गुप्ता, कौन? प्रकाश गुप्ता संयुक्त राष्ट्र के मुद्दों पर सभी बहुपक्षीय समन्वय के लिए जो है विदेश मंत्रालय के सूत्रधार है। उन्होंने जो है पहले संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी मिशन में कार्य किया था। अमेरिका में अन्य महावाणिज्य दूत जो है वो कहाँ कहाँ पर हैं? तो अटलांटा में है, शिकागो में, ह्यूस्टन में, न्यूयॉर्क सिटी में और सैन फ्रांसिस्को में, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। किसकी बात करें हम लोग यहाँ पे? यूएसए की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? यूएसए। यूएसए का दोस्तों कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन डीसी। क्या है? वॉशिंगटन डीसी, ठीक है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट कौन है? प्रेसिडेंट जो बिडेन, ठीक है। और जो बिडेन को इनवाइट किया गया है किसके लिए? तो आपको ध्यान रखना है 2024 रिपब्लिक डे के लिए, ठीक है। तो 2024 के गणतंत्र दिवस के लिए इनको जो है इनवाइट किया गया है। और यहाँ के वाइस प्रेसिडेंट कौन है? तो कमला हैरिस। कौन है? कमला हैरिस हैं, ये भी याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, नोवाक जोकोविक defeated which of the following player to clinch seventh Paris Master title. कह रहे हैं नोवाक जोकोविक जो है उन्होंने निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को हराकर सातवां पेरिस मास्टर खिताब जीता है? Grigor Dimitrov, Roger Federer, Rafael Nadal और Andy Murray. Option number one one कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ग्रीगर दिमित्रोव जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। थोड़ा डिटेल में अगर हम बात करते हैं तो देखिए नोवाक जोकोविक जो है उन्होंने अभी फाइनल में ग्रीगर दिमित्रोव को जो है छह चार छह तीन से जो है शानदार जीत के साथ अपना जो है सातवां पेरिस, सातवां पेरिस, ठीक है, सातवां पेरिस मास्टर खिताब जो है हासिल किया है, जिससे वह आठवीं बार जो है साल के अंत में नंबर एक रैंकिंग हासिल करने के करीब पहुंच गए हैं। 36 वर्षीय खिलाड़ी ने टूर्नामेंट के सबसे उम्रदराज चैंपियन के रूप में अपने ही रिकॉर्ड को जो है पीछे छोड़ दिया है। अपना 40वां मास्टर हजार खिताब जो है जीता है और अपनी जीत का सिलसिला 18 मैचों तक बढ़ाया है। और अगर हम बात करें जोकोविक की, तो जोकोविक ने जो है 70 बड़े खिताब जीते हैं, ठीक है, और जिसमें जो है grand slam championship, Nitto ATP final और एटीपी मास्टर थाउजेंड टूर्नामेंट की ट्रॉफियां और ओलंपिक एकल स्वर्ण पदक भी शामिल है। तो इन्होंने दोस्तों अलग-अलग दोस्तों उसमें जो है, अ, कैटेगरी में इन्होंने जीता हुआ है, ठीक है, मतलब अलग अलग गेम में भी जीता, गेम मतलब टे-, टेनिस में ही, लेकिन अलग अलग जो आयोजित किए जाते हैं, फॉर एग्जांपल इन्होंने ओलंपिक में भी जीता हुआ है, एटीपी में भी जीता हुआ है, ठीक है, ग्रैंड स्लैम जो होते हैं उनमें भी जीता हुआ है। और नोवाक जोकोविक तो मैं आपको बता दूं इस साल तो उनके लिए बेस्ट ईयर था। क्यों? क्योंकि अगर हम चार ग्रैंड स्लैम की बात करें तो उनमें से तीन ग्रैंड स्लैम तो इन्होंने ही जीत लिए हैं नोवाक जोकोविक ने, है ना। क्योंकि सबसे पहले देखिए ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, कौन सा ओपन होता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, ठीक है। उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, कौन सा होता है? फ्रेंच ओपन होता है। फिर होता है विंबलडन, क्या होता है? विंबलडन होता है, ठीक है। और लास्ट में होता है यूएस ओपन, क्या होता है? US open. तो 2023 की अगर मैं बात करता हूं तो मैंने जैसा कि आपको कहा कि तीन ग्रैंड स्लैम तो इन्होंने अपने नाम कर लिए। ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है नोवाक जोकोविक ने जीता था, ठीक है। फ्रेंच ओपन जो है नोवाक जोकोविक ने जीता था, और, और यूएस ओपन भी नोवाक जोकोविक ने जीता था। विंबलडन किसने जीता था? तो ये जीता गया था कार्लोस एल्कराज के द्वारा। किसके द्वारा? कार्लोस एल्कराज के द्वारा। सिर्फ ये वाला ग्रैंड स्लैम जो है हमारे चार मुख्य ग्रैंड स्लैम में से इन्होंने जीता है, अन्यथा तीन ग्रैंड स्लैम तो नोवाक जोकोविक ने ही जीते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला question, which of the following country becomes 95th member of the International Solar Alliance ISA? देखिए निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का पंचानवा सदस्य बन गया है? क्या वो चिले है, डेनमार्क है, नॉर्वे है या फिर फिनलैंड है? कौन सा होगा? चिले, चिले कह रहे हैं तो जो लोग चिले कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, या फिर इसी को चिली पढ़ा जाता है, तो याद रखना है, ठीक है। अब देखिए थोड़ा डिटेल में बात कर रहे हैं तो चिली जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जिसको हम लोग कहते हैं आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस का नाइन्टी फिफ्थ मेंबर बन गया है, पंचानवा सदस्य बन गया है। तो देखिए अभी नई दिल्ली में विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव जो है अभिषेक सिंह ने जो है चिली के राज, चिली के राजदूत जुआन अंगुलो, ठीक है, की बैठक के दौरान चिली ने आईएसए अनुसमर्थन का जो है दस्तावेज सौंपा है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन से जो है अधिक जो है हस्ताक्षरकर्ता देशों को जो है एक गठबंधन है, जिनमें से अधिकांश जो है दोस्तों ध्रुव यहाँ पे ध्रुव वाले देश हैं जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच पूरी तरह या आंशिक रूप से स्थित है। गठबंधन का मुख्य उद्देश्य जो है जीवाश्म ईंधन पर निर्भरता को कम करना है, करने के लिए और ऊर्जा की कुशल जो है खपत को का, यहाँ पे काम करना है, ठीक है। इस पहल का जो प्रस्ताव है पहली बार जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दिया गया था नवंबर 2015 में, जिसमें दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें वेम्बली स्टेडियम, कहाँ पे? वेम्बली स्टेडियम यूनाइटेड किंगडम में एक भाषण में दिया था, जिसमें उन्होंने धूप वाले देशों को सूर्यपुत्र कहा था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का पहली बार जो है जिक्र कब हुआ था, तो ये 2015 में हुआ था, नवंबर में किया गया था। कब? नवंबर में किया गया था 2015 में, ठीक है। 2014 में सरकार आ गई थी, 2015 में इन्होंने जो है दोस्तों पहली बार लंदन में जो है ये अनाउंस किया था और इन्होंने कहा था कि जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होता है, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिसको हम लोग कहते हैं कर्क रेखा, ठीक है। और ये होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, क्या होता है कैप्रिकॉन, जिसको हम लोग कहते हैं मकर रेखा। तो ये कहा गया था कि इन दो बीच, बीच में जो भी दोस्तों कंट्रीज आती हैं, या तो पूरी तरह से या फिर हाफ भी आती हैं, तो वो जो है इंटरनेशनल सोलर अलायंस को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा धूप जो है इन्हीं के बीच में पड़ती है और इनको ही इसलिए कहा गया था सूर्यपुत्र। जितने भी देश इसके बीच में आते हैं उनको सूर्यपुत्र से संबोधित किया गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़े, अ, अगले उसमें बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए question, which film will commence IFFI 2023। देखिए international film festival of India 2023 की शुरुआत कौन सी फिल्म में होगी? क्या ये catching dust, the featherweight, about dry grasses और the vaccine war? A option, A option जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, लेकिन आगे बढ़ेंगे उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा option number one, catching dust के साथ जो है ये शुरुआत होगी और क्लोजिंग जो है वो किसके साथ होगी, द फेदर वेट के साथ, ठीक है। तो ये ब्रिटिश है, ये ब्रिटिश मूवी है, याद रखिएगा, और ये जो है अमेरिकन है। चलिए आगे बात करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल में चलते हैं। तो ब्रिटिश फिल्म जो है कैचिंग डस्ट जो है 20 से 28 नवंबर तक गोवा से, आ, गोवा में आयोजित करने वाले चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, जिसको हम लोग कहते हैं international film festival of India, ठीक है, वो कौन सा अभी इस बार संस्करण हो रहा है, तो चौवनवां संस्करण हो रहा है। कहां पर आयोजित हो रहा है, तो गोवा में हो रहा है, तो ये याद रखिएगा। तो इसकी शुरुआत किससे होगी, तो ब्रिटिश फिल्म से होगी जिसका नाम है कैचिंग डस्ट, ठीक है। और इसकी क्लोजिंग जो है तो वो किससे होगी, समापन अमेरिकी फिल्म से होगी जिसका नाम है द फेदर वेट, समापन शीर्षक होगी। जबकि तुर्की फिल्म जो है अबाउट ड्राई ग्रास मध्य उत्सव की फिल्म होगी। तो देखिए शुरुआत किससे कर रहे हैं, ब्रिटिश फिल्म से कर रहे हैं जिसका नाम है कैचिंग डस्ट, और मध्य में जो होगी वो कौन सी होगी, वो तुर्की की एक फिल्म होगी जिसका नाम क्या है कि अबाउट ड्राई ग्रास, और जो क्लोजिंग होगी वो अमेरिकी फिल्म से होगी जिसका नाम है द फेदर वेट, ठीक है। हॉलीवुड स्टार जो है माइकल डगलस, क्या माइकल डगलस को इस साल इफी में, अ, जो है Satyajit Ray life time achievement award से भी सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अच्छा दोस्तों, हम लोगों ने अभी बात की थी कि इफी का जूरी दोस्तों कुछ समय पहले जो है जूरी जो है, अ, यहाँ पे अनाउंस किए गए थे, और वो जूरी कौन थे सभी लोग कमेंट में बताइएगा। सेकंड होमवर्क, ठीक है, सेकंड होमवर्क कमेंट बॉक्स में हम लोगों ने करंट अफेयर की क्लास में किया था कि इफी के जो है दोस्तों जूरी कौन बनाए गए हैं जो कि गोवा में होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए बहुत से लोग आंसर भी कर रहे हैं, करेक्ट आंसर बता रहे हैं, लेकिन वो होमवर्क है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इफी 2023 जो है चौवनवां international film festival of India Goa में होगा 20 से 28 नवंबर 2023 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, कृषि 24/7 was seen in news, it is what. देखिए कृषि 24/7 जो है समाचारों में देखा गया है, यह क्या है? ये एक फर्टिलाइजर है, ऐप है, या एआई पावर्ड सॉल्यूशन है, या सोलर डिवाइस है, क्या है ये?
ऑप्शन नंबर कह रहे सर सी होना चाहिए, एआई पावर्ड सॉल्यूशन। जो लोग बिल्कुल कह रहे हैं एआई संचालित समाधान जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि क्या करेगा यहाँ पर एग्रीकल्चर न्यूज को जो है पूरी तरीके से एनालाइज करेगा और डेटा प्रोवाइड करेगा। कौन? एआई पावर्ड सॉल्यूशन है, ठीक है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। तो देखिए डिटेल में अगर हम बात करते हैं तो कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन जो है ये स्वचालित कृषि समाचार निगरानी और जो है विश्लेषण के लिए जो है एक एआई संचालित समाधान है। मतलब ये एक एआई पावर्ड सॉल्यूशन है जो हमें क्या करेगा, एग्रीकल्चर की जो है दोस्तों न्यूज़ मॉनिटर करने में हेल्प करेगा और एनालिसिस करने में हेल्प करेगा, ठीक है। क्या नाम दिया गया है? कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। अगर हम बात करें इसे कृषि किसान कल्याण विभाग द्वारा जो है दोस्तों गूगल डॉट ऑर्ग के समर्थन से Wadhwani institute for artificial intelligence के सहयोग से विकसित किया गया है, ठीक है। किसके हेल्प से इसको जो है विकसित किया गया है? तो Wadhwani institute for artificial intelligence, ठीक है। कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन कई भाषाओं में समाचार लेखों को स्कैन करता है और शीर्षक, फसल का नाम, घटना प्रकार, तिथि, स्थान, गंभीरता, सारांश और स्रोत लिंक जैसी आवश्यक जानकारी ये निकाल कर देता है, ठीक है। इस जानकारी का उपयोग जो है समय पर अलर्ट उत्पन्न करने और जो है दोस्तों उसके भीतर निर्णय लेने की जानकारी देने के लिए ये किया जाएगा। कृषि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन का उद्देश्य जो है किसानों के हितों की रक्षा करना, सतत कृषि विकास को बढ़ावा देना जो है इसका मुख्य उद्देश्य है और इसमें ये मदद करेगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है क्वेश्चन आपके लिए, Australia's dash and NSDC international partner to launch global job readiness programme for skilling. कह रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया के डैश और एनएसडीसी जो है इंटरनेशनल ने कौशल विकास के लिए global job readiness programme launch करने की साझेदारी की है। University of Melbourne, University of Queensland, Deakin University और यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पे कह रहे सर डिकिंस होना चाहिए, तो जो लोग डिकिंस डिकिंस कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? डिकिन यूनिवर्सिटी। अच्छा, एनएसडीसी यहाँ पर लिखा है, एनएसडीसी का फुल फॉर्म क्या है? National national skill development corporation. क्या है? डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक है। चलिए थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। तो देखिए अभी डिकिन यूनिवर्सिटी जो कि ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है और जो कि NSDC national skill development corporation है, इंटरनेशनल युवा भारत के जो है कौशल को बढ़ाने के लिए एक global job readiness programme launch किया गया है, ठीक है। और एक उच्च जो है दोस्तों जी जे आर पी क्या है? ग्लोबल जॉब रेडीनेस प्रिपेयर्डनेस, ठीक है। एक उच्च गुणवत्ता वाला ऑनलाइन कार्यक्रम है जिससे जो है प्रवीणता को दो स्तरों अर्थात फाउंडेशन और जो है इंटरमीडिएट पर वितरित किया जाएगा। कार्यक्रम में छह महत्वपूर्ण सॉफ्ट कौशल जो है शामिल होंगे, जैसे कि संचार हो गया, सहयोग हो गया, समस्या समाधान हो गया, नवाचार हो गया, डिजिटल सुरक्षा हो गई, ठीक है, सॉरी डिजिटल साक्षरता और वित्तीय साक्षरता, ठीक है। ग्लोबल जॉब जो है जॉब रेडीनेस प्रिपेयर्डनेस जो है भारत के टीयर एक से लेकर टीयर तीन शहरों के छात्रों के लिए ये किफ़ायती और सुलभ है। इस कार्यक्रम से तीन वर्षों की जो है अवधि में पूरे भारत में पंद्रह मिलियन छात्रों को प्रभाव पड़ने की उम्मीद है, ठीक है। ये तीन साल के अंदर जो है पंद्रह मिलियन जो है छात्रों को प्रभावित करेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, what is the goal of leap ahead initiative. देखिए लीप अहेड जो पहल है इसका लक्ष्य क्या है? To help startups a product market fit and identify customer segment, to accelerate the success of tech startup across India, to provide funding and mentorship to startups in scaling stage, या ऑल ऑफ द अबव. यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ऑल ऑफ द अबव. कुछ लोग कह रहे सर ए होना चाहिए। बिल्कुल जो लोग ऑल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका जो मुख्य उद्देश्य है ये सारे के सारे हैं, ठीक है, इस इनिशिएटिव का जो मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो डिटेल में बात करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक और जो है सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तकनीकी स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए लीप अहेड पहल शुरू किया गया है। यह पहल जो है software technology park of India और द जो है इंड्स इंटरप्राइजेस दिल्ली एनसीआर का संयुक्त सहयोग होगा। स्टार्टअप को जो है रुपए एक करोड़ तक की फंडिंग सहायता और तीन महीने के व्यापक मेंटरशिप प्रोग्राम से लाभ हो सकता है। यह पहल स्टार्टअप को जो है व्यापक नेटवर्क और व्यक्तिगत मार्गदर्शन तक जो है पहुंच प्रदान करेगी। लीप अहेड जो है एक्सेलरेटर कार्यक्रम को जो है विजयवाड़ा, चंडीगढ़ और भुवनेश्वर जैसे शहरों तक बढ़ाया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने वो सारे ही न्यूज को कवर किया है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस शनिवार को जो लोग कह रहे थे कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लास लेकर आइए करंट अफेयर का, तो हम लोग दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए दोस्तों यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए इन्फॉर्मेशन, इस शनिवार को लेकर आ रहे हैं ट्वेल्व मंथ का करंट अफेयर, जहां पर हम लोग थ्योरी भी करेंगे और साथ में क्विज भी करेंगे सुबह छह बजे से आठ बजे तक। तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो इस शनिवार, नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे टाइम नोट डाउन कर लीजिए और हम लोग बारह महीने का करंट अफेयर यहाँ पे करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पे हम लोगों ने शुरुआत की थी इंपॉर्टेंट डेट से, फिर उसके बाद प्रीवियस डे के क्वेश्चन का रिवीजन किया है, top five news of the day, फिर उसके बाद इंपॉर्टेंट हेडलाइन, हेडलाइन के ऊपर क्विज विद ऑल एक्सप्लेनेशन और कुछ स्टैटिक फैक्ट्स के साथ। आज का होमवर्क आपके सामने ये रहा, which country hosted the ICC cricket world cup maximum number of time, किस देश ने सबसे अधिक बार जो है आईसीसी क्रिकेट विश्व कप की जो है मेजबानी की है, ये आपको बताना है, ठीक है। इस क्लास की पीडीएफ कहां पर मिलेगी? इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी आपको टेलीग्राम पे, at the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है, वहां पर आपको पब्लिक ग्रुप मिलेगा, वहां पे यूट्यूब सेशन के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशन होते हैं, इंटरनेट इंटरेक्शन होते हैं, तो आप वहां पर इंटरेक्ट कर सकते हो मेरे साथ, ठीक है। मैं आपके साथ लिंक को शेयर कर देता हूं, ठीक है। इसके थ्रू आप क्या कर पाएंगे, ग्रुप में जुड़ पाएंगे और वहां से वो सारी पीडीएफ कलेक्ट कर पाएंगे जो आपके यूट्यूब के क्लासेस होती हैं और उनकी पीडीएफ आप वहां से ले सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आ, आ, किस तरीके से आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हैं और किस तरीके से कोर्स अवेल कर सकते हैं, तो सिंपली आप क्या कर सकते हैं, प्लेलिस्ट चेक करने के लिए यूट्यूब पे जाना है और यूट्यूब पे जाने के बाद super coaching SSC railway by testbook पर जाना है। किस पे जाना है? Super coaching SSC railway by testbook. उसको जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करोगे आप देखोगे यहाँ पे Daily Current Affairs की आपको क्लास मिलेगी मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सात बजे। आप मेरे साथ यहाँ पर जुड़ सकते हो। उसके साथ साथ आपको दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की जो है क्लासेस आपको यहाँ पर मिलेगी, इसमें भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो सुबह सवा सात से आठ बजे मंडे टू फ्राइडे, ठीक है। कल के क्लास के होमवर्क देखते हैं, कल किसने किसने होमवर्क किया है, तो कल की क्लास ये रही। और जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे सबसे पहले तो दोस्तों जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले जो आंसर देखने को मिल रहा है वो आशीर्वाद मोहंती जी का आंसर है। इन्होंने कहा है कि समीर कामत जो है वो डीआरडीओ के हेड है। बिल्कुल हम लोगों ने बात की थी कि डीआरडीओ के हेड मैंने आपसे पूछा था, तो समीर वी कामत जी हैं। Earlier doctor Kamath was director general of the naval system and material at the DRDO, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम जो है दोस्तों, इन्होंने बताया कि कॉन्जिक्यूटली जो है दोस्तों तीन बार जीतने वाली यही टीम है। तो कब कब जीता था तो आप देख सकते हो, उन आपको पता है वैसे भी वर्ल्ड कप कब होता है, आईसीसी चार साल पे होता है। तो 1999 का जीता था, चार साल बाद 2003 का भी जीता और चार साल बाद 2007 का भी जीता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर इन्होंने कुछ और भी दिया है कि ऑस्ट्रेलिया दोस्तों टोटल पांच बार जीता है, जिनमें से दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर and finished as the upper runner up two times, ठीक है। India won the world cup in 1983 and 2011। West Indies जो है 1975 और उन्नीस सौ उनासी में जीती थी। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2027 is scheduled to be played at October November 2027 in South Africa, Zimbabwe and Namibia. देखिए कितने डिटेल में आंसर दिया, बहुत अच्छे से आंसर दिया है। अगर कोई यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है वर्ल्ड कप से रिलेटेड तो आप बता सकते हो कि भारत ने कितनी बार जीता है, ठीक है, और वेस्ट इंडीज ने कितनी बार जीता है, ऑस्ट्रेलिया ने कितनी बार जीता है, साठ ओवर और पचास ओवर वाला जो है गेम वर्ल्ड कप जीतने वाली कौन सी टीम है, ये सारा कुछ इन्होंने डिटेल में दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गेमर जी ने कहा है जय हिंद गुरुदेव, तो जय हिंद आपको भी गेमर जी। फिर उसके बाद अमित नीलकंठ जी ने बहुत अच्छे से आंसर किया है, बहुत बढ़िया Amit ji, doctor V Sameer V Kamat और ठीक है। और फिर उसके बाद कीर्ति जी ने आंसर किया है, और देन शाहरुख जी ने आंसर किया है, आर्टिस्ट आरटी ने देखिए कितने अच्छे से आंसर किया है। डॉक्टर समीर वी कामत, ऑस्ट्रेलिया जो है उन्नीस सौ निन्यानवे, ठीक है, Australia is the most successful team in the competition tournament, ठीक है, टू कंट्रीज इंडिया 98, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे अगर हम बात करें फिर उसके बाद ज्योति जी ने आंसर किया है, बहुत ही बढ़िया ज्योति। देन अरित्री मैती जी ने आंसर किया है। फिर उसके बाद यहाँ पे दिनेश जी ने आंसर किया है, thank you so much sir, welcome Dinesh ji. फिर उसके बाद तोरशा जी ने आंसर किया है, Samir V Kamat is the current chairman. Then बहुत बढ़िया यहाँ पे। फिर उसके बाद good morning sir, very helpful session, thank you Vishnu ji, बहुत बढ़िया तरीके से आंसर किए हैं। फिर विक्की ने आंसर किया है, रिंकू जी बहुत ही बढ़िया। सर जी डीआरडीओ 1958 में ईस्ट एस्टेब्लिश हुआ था, डीआरडीओ का चेयरमैन समीर वी कामत है, प्रेजेंट टाइम में 1969 में तो इसरो का होना चाहिए। आ, सर जी तो मैंने कल उल्टा बोल दिया था क्या? इसरो डीआरडीओ जो है दोस्तों 1958 में आ, हुआ था और जो इसरो है वो कब हुआ था? 1969 में हुआ था, राइट? कुछ उल्टा बोल दिया था क्या? आप उसको एक बार चेक कर लेना, ठीक है, वैसे तो सही ही होना चाहिए। डीआरडीओ एक जनवरी 1958 at present Samir V Kamat, Australia one, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से आंसर किया है, बहुत बढ़िया। इसी तरीके से आपको आंसर करना है, लाइक जरूर किया करिए अगर कोई अच्छे से आंसर करता है और आपको अगर उनके आंसर से कुछ सीखने को मिलता है। और दोस्तों आज लास्ट डे है और जो लोग पूछ रहे थे सर कोर्स कैसे अवेल करें, तो कोर्स अवेल कर सकते हो आप, SSC SuperCoaching का लिंक दिया गया है। तो आज लास्ट डे है, जिन लोगों ने अब तक फायदा नहीं उठाया है, अब देखिए क्योंकि एसएससी ने भी कैलेंडर जारी कर दिया है, ठीक है, आपने कल देखा होगा एसएससी का कैलेंडर जारी हो चुका है, जहां पर आपका जो है सीजीएल जून में है, सीएचएसएल उससे पहले अप्रैल में है, सारे एग्जाम का जो है डेट्स आ चुकी हैं। तो अब तैयारी जोरों शोरों से शुरू कर दीजिए, क्योंकि आने वाले छह महीने के भीतर बहुत सारे आपके एसएससी के एग्जाम होने वाले हैं। एमटीएस का कल रिजल्ट आ चुका है, सीएचएसएल टीयर टू का आंसर शीट आ चुकी है, मतलब एसएससी बिल्कुल तत्पर है, बिल्कुल भी लेट नहीं कर रहा है। कल ही दोस्तों एसएससी सीएचएसएल टीयर टू का जो है आंसर शीट आई है, उसके बाद एसएससी एमटीएस का रिजल्ट आया है, उस और कैलेंडर भी जारी कर दिया है। तो कंटिन्यूअसली होने वाली सारी चीजें, और अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, इन सारे एग्जाम की एक साथ करना चाहते हैं, तो आप सुपर पैक पे जुड़ जाइए, SuperCoaching पे क्लिक करिए और एसएससी एग्जाम में जाके सुपर पैक पे जुड़ जाएंगे। यहाँ पे सारे एग्जाम को जो है दोस्तों कंटेंट एक ही कोर्स में मिल जाता है, मतलब जीडी हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, सीपीओ हो, सारे दोस्तों यहाँ पे मिल जाते हैं। आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं कौन कौन से सुपर टीचर्स हैं। इवन मैं आपको यहाँ पर देखने को मिलूंगा, ठीक है, अनन्या मैम आपको मिलेंगे, पुनीत सर मिलेंगे, अभिनय सर मिलेंगे, सारे फैकल्टीज आपको यहाँ पे पढ़ा रहे होंगे। डेमो क्लासेस आप जाके चेक कर सकते हो, लाइव सीरीज चेक कर सकते हो, टेस्ट सीरीज आपको कौन कौन से एग्जाम की मिलती है, जैसे जीडी, सीजीएल, करंट अफेयर की मिलेगी। फिर उसके बाद आप दिल्ली पुलिस, रीजनिंग, मैथ्स, ये सारे आपको क्लासेस यहाँ पर मिलती है, ठीक है, और इनके मॉक मिलते हैं। स्टडी नोट्स पीडीएफ आप देख सकते हो, प्राइसिंग आप जाके चेक कर सकते हो। 12 महीने और 6 महीने का जो है दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 1199 और 899। आप अप्लाई कूपन कोड कर दीजिएगा डिस्काउंट के लिए। डिस्काउंट के लिए आप यूज करेंगे coupon code Gaurav M, G A U R A V M. जैसे ही आप इस्तेमाल करेंगे इसको आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा।
और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए 899 का जो था वो 835 का हो जाएगा और आप यहाँ पे अपनी तैयारी कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी आपकी क्लास छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ सवा सात से आठ बजे, जहां पर हम लोग करेंगे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल और दिल्ली पुलिस एमटीएस के लिए जीके जीएस के सवाल। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।